Hello everyone, this is Bijendra Kumar, your chemistry educator and career counseling expert. I have done my BTech and MTech from NIT Hamirpur और पिछले पांच सालों से मैं काउंसलिंग कर रहा हूं और जेई और नीट के बच्चों को केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूं। तो अभी एक ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि josaa counselling का शेड्यूल अनाउंस हो चुका है। josaa counselling यानी जेईई मेन काउंसलिंग की पहली काउंसलिंग, दूसरी काउंसलिंग आपकी सीसेप काउंसलिंग होती है। तो josaa counselling का शेड्यूल अनाउंस हो चुका है। तो डायरेक्टली मैं आपको लेके चलता हूं वेबसाइट पर, जहां से हम लोग देखेंगे कि josaa counselling का क्या शेड्यूल आया हुआ है। तो आपके सामने यहां पर दिखाई दे रहा होगा josaa counselling का schedule. This is the schedule of JoSAA counselling. तो हमारा डेट 5 अगस्त को क्या हो रहा है, JEE apex board declare JEE main rank. अच्छा, ये रैंक 5 अगस्त को आया था, आपको पता है, ठीक है। 11 सितंबर का announcement of JEE advance result, JEE advance का रिजल्ट 11 सितंबर को आ जाएगा। और 12 सितंबर से 10 बजे से क्या होने जा रहा है, 10 बजे रिजल्ट आएगा 11 को, 12 को 10 बजे से क्या होने जा रहा है, वही जिसका आप लोगों को था इंतजार, candidate registration choice filling for candidate academic programme under JoSAA, ठीक है। तो कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा, रजिस्ट्रेशन आपका स्टार्ट हो जाएगा 12 सितंबर से। 12 सितंबर से आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है सुबह 10 बजे से, ठीक है। रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो जाएगा josaa के लिए, ओके। फिर आप देख सकते हैं 18 सितंबर तक सुबह 11:30 बजे तक डिस्प्ले आपका होगा मॉक राउंड। मॉक राउंड में क्या होता है कि 18 तारीख तक जितने भी बच्चे चॉइसेस फिल करेंगे उसके बेसिस पर, 18 नहीं 17 तक, 17 सितंबर तक रात के 8 बजे तक जितने भी चॉइसेस फिल्ड होंगे उसके बेसिस पर आपका अलॉटमेंट होगा, मॉक अलॉटमेंट की क्या आ सकता है। वैसे मॉक अलॉटमेंट का कोई ज्यादा मीनिंग नहीं होता है क्योंकि ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। हो सकता है उस समय तक बहुत ज्यादा बच्चों ने चॉइस फिलिंग ही ना की हो, तो जो भी चॉइसेस आपको मिलता है उसके बेसिस पर कुछ खास प्रेडिक्शन आप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो जो आपको मिल रहा होता है वो राउंड वन का प्रेडिक्शन हो सकता है। राउंड वन का जरूर हो सकता है कि राउंड वन में क्या मिल सकता है उसके आसपास आप रह सकते हैं, बट वो भी डिपेंड करेगा कितने बच्चे चॉइस फिल किए थे, कितना चेंज हो रहा है, इन सारी चीजों पे डिपेंड करेगा। बट जो आपको फाइनल कॉलेज मिलेगा ये मॉक अलॉटमेंट से बिल्कुल अलग होगा, क्योंकि फाइनल कॉलेज आपको सिक्स राउंड में मिलेगा या सीसेप राउंड टू में मिलेगा। फिर आपका शुरू होता है 20 सितंबर को 10 बजे क्या है, डिस्प्ले ऑफ मॉक राउंड 2 आएगा। जो बच्चे जिनको मॉक राउंड 1 में कॉलेजेस मिलेंगे उसके बेसिस पर वो चेंजेस करेंगे चॉइसेस में, ठीक है। चॉइसेस में चेंज करने के बाद आ, क्या होगा, चॉइसेस में जो चेंजेस आप करेंगे उसके बाद फिर से अलॉटमेंट मॉक राउंड 2 आएगा। तो फिर मॉक राउंड का मीनिंग क्या है, आप बता रहे हैं कि जो इसे कॉलेज मिलता है वो आप उस पर कोई प्रिडिक्शन नहीं कर सकते। मॉक राउंड इसलिए रखा जाता है कि आपने गलती से कोई खराब कॉलेज डाल दिया है, ऊपर में डाल दिया है, और तो उससे क्या होगा कि आपकी रैंक अच्छी भी होगी तो वही मिल जाएगी। आपकी एक छोटी सी गलती आपका बहुत बड़ा नुकसान करा सकती है। जैसे मेरे एक फ्रेंड ने एनआईटी त्रिची के जगह पर ट्रिपल IT Trichy डाल दिया था। उसकी रैंक अच्छी थी, ट्रिपल IT Trichy उसे मैंने आया था, उसको ट्रिपल IT Trichy मिल गया था, तो वो रूम बंद करके पूरा परेशान हो गया था। हालांकि संयोग ये हुआ कि वो जो राउंड था काउंसलिंग का, स्पेशल राउंड, वो कैंसिल हो गया था। जब मैं अपना काउंसलिंग किया था उस साल की बात बता रहा हूं, तो फिर से चॉइस फिलिंग का मौका मिला था, उसने हटाया था। तो मॉक राउंड का यही फायदा है कि आपने कुछ गलती कर दिया है, ठीक है। वैसे तो एडवाइसेबल यही होता है कि आप गलती ना करें, आप अपनी चॉइस फिलिंग एक्सपर्ट से करवाएं ताकि गलत होने के चांस बिल्कुल ना हो, कम हो, ठीक है। तो आप Career Capsule से भी काउंसलिंग करवा सकते हैं, अभी उसमें एक ऑफर भी है जो मैं आपको बताऊंगा। फिर आप देख सकते हैं इक्कीस सितंबर को candidate registration and choice filling for academic programme under JoSAA end. इक्कीस सितंबर को आपका चॉइस फिलिंग एंड हो रहा है, मतलब टोटल दस दिन का टाइम मिल रहा है जो जनरली मिलता है, ठीक है। ये आपका बीस को हो जाएगा, ठीक है, और इक्कीस को आपका चॉइस फिलिंग खत्म हो रहा है। उसके बाद बाईस को क्या होगा, अरे okay, reconciliation of data verification and validation of allotted seat, ठीक है। और तेईस को क्या होगा, राउंड वन का रिजल्ट आएगा। This is the your result, ये रिजल्ट का टाइम है, ये राउंड वन का रिजल्ट तेईस को आएगा। तो चॉइस फिलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक बार जो आपने राउंड वन के पहले जो आपकी चॉइस लॉक हो गई, इक्कीस सितंबर को चॉइस आप लॉक करें या ना करें, ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा। उसके बाद आप कुछ नहीं कर सकते, उसमें कोई चीज नहीं कर सकते, चाहे कितनी भी अच्छी रैंक हो, चॉइस फिलिंग गलत हुआ कॉलेज नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आगे के शेड्यूल में आपको बताऊंगा, उसके पहले मैं आपको लेके चलता हूं Career Capsule की वेबसाइट Career Capsule डॉट ओ आर जी पे, जो डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। इस वेबसाइट पे जाएंगे तो आपके लिए यहां पर बहुत खास चीज दी गई है कि आप अपनी काउंसलिंग एक्सपर्ट से करवा सकते हैं और जो चार सौ प्लस चॉइसेस हम लोग भरते हैं वो आप भरवा सकते हैं। देखिए आप खुद से भरेंगे बहुत टफ है, क्योंकि आपके पास टोटल कॉलेजेस की लिस्ट देखेंगे तो आपके पास आईआईटीज हैं। चलिए आईआईटीज में बहुत सारे बच्चों का नहीं होगा, जिनका होगा ठीक है वो आईआईटीज की भी करेंगे। ट्रिपल IT total आपके छब्बीस हैं और एनआईटीज इकतीस हैं, जीएफटीआई इकतीस है। सारे कॉलेज को मिलाओगे चार सौ ज्यादा चॉइसेस आएंगे। सबको प्रॉपर ऑर्डर में फिल करना आसान नहीं है, बहुत टफ है। जब आप चॉइस फिलिंग करना शुरू करोगे तब आपको रियलाइज होगा। हम लोग एक्सपर्ट हैं तो हमें भी तीन चार घंटा लगता है एक बच्चे की चॉइस फिलिंग करने में, ठीक है। तो इसमें आपका पूरा चॉइस फिलिंग हम करके देंगे, तो इसके बारे में पहले से भी आपको हम बता चुके हैं और ये आपको दिखाया भी गया कि कितने रैंक तक आपको इम्यूनिटी दिलवा सकते हैं। 1.254 जनरल मेल, ओबीसी 1.5, ईडब्ल्यूएस मेल 1.4, एससी 2.4, एसटी 3.2। और यहां पर फीस की बात करोगे, josaa का 5000 हमने रखा है। जिन बच्चों की रैंक बहुत अच्छी है सिर्फ josaa लेंगे, सीसेप लेने की जरूरत नहीं है। और जिन बच्चों की रैंक खराब है मैं हमेशा एडवाइस करूंगा कि आप दोनों लें। दोनों का देखिए सिर्फ josaa का 5000 है, लेकिन दोनों लेते हैं तो 8500 है। तो ये जो 8500 वाला है दोनों वाला, इस पे आज हमने, आज स्पेशल डे है, शेड्यूल आया है, हमने एक ऑफर दे रखा है। यहां डायरेक्टली नीचे आएंगे, ऑफर प्राइस है josaa प्लस सीसेप का 8000। ये सिर्फ आज के लिए वैलिड है। आज रात साढ़े बारह बजे के बाद ये लिंक अपने आप एक्सपायर हो जाएगा। इस पे क्लिक करके आप यहां से पेमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट करेंगे, आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जहां से आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आप इस पेज पे इंतजार जरूर करें। कई बार क्या होता है कि बच, लोग जल्दीबाजी में इस पेज को छोड़ देते हैं तो उनका कंफर्मेशन पेज नहीं आ पाता है। कंफर्मेशन पेज नहीं आएगा तो दिक्कत होगा, ठीक है, फिर हमारे पास आपकी पेमेंट नहीं आ पाएगी और फिर प्रॉब्लम होगा। तो आप यहां पे वेट जरूर करें, ठीक है। आप यहां पे जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं, ये आपका स्कैन करने का ऑप्शन आ गया। जैसे ही आप इसको स्कैन एंड पे करेंगे, इस पेज पे वेट कीजिए, पेज अपने आप रिफ्रेश होगा और कंफर्मेशन पेज आएगा कि आपका पेमेंट हो गया। कब पांच साल से हम लोग ये सेम यूज कर रहे हैं इंस्टामोजो का, कभी कोई दिक्कत नहीं आता है। अगर किसी एक बच्चे का आएगा भी तो हम उस चीज को अच्छे से डील करेंगे, तो do not worry about this. और एक और चीज है कि जो भी बच्चे पेमेंट कर रहे हैं वो चाहते हैं कि एक बार पहले बात कर लें फिर पेमेंट करें, तो आप लोगों को ट्रस्ट करना पड़ेगा। अभी हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि आपसे हम बात कर सके। हाँ, जब आप पेमेंट कर देंगे तो आपसे हम जरूर बात करेंगे, आपका नंबर सेव हो जाएगा और आपका पूरा काम अच्छे से करके देंगे, ठीक है। चलिए, और जो बच्चे चाहते हैं कि बात कर ही लें, वो यहां पे ऊपर में जाके पांच सौ रुपए पेमेंट करके पर्सनल काउंसलिंग सेशन बुक कर सकते हैं। और जब वो पेमेंट करेंगे, फुल पेमेंट करेंगे josaa प्लस ईसेप काउंसलिंग का, सिर्फ josaa काउंसलिंग का, तो ये 500 हम उनका रिफंड कर देंगे, उसमें एडजस्ट कर देंगे। तो आप ये 500 पे करके आप चाहें तो 15 मिनट इसमें बात कर सकते हैं, ठीक है। पर्सनल काउंसलिंग सेशन बुक कर सकते हैं, 15 मिनट आपसे मैं ही बात करूंगा। ये भी कंफ्यूजन बहुत सारे बच्चों को है। तो पेड काउंसलिंग के बारे में बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं कि राउंड वन में जब सीट अलॉट हो गया तो और क्या होगा। तो उसके बाद आपका होगा ऑनलाइन रिपोर्टिंग। अच्छी बात है कि इस बार ऑफलाइन रिपोर्टिंग नहीं होता है, हो रहा है, क्योंकि कोरोना से पहले ऑफलाइन रिपोर्टिंग होता था, ज्यादा परेशानी होती थी। तो ऑनलाइन रिपोर्टिंग होगा, फी पेमेंट होगा, डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, response by candidate to query if required. Response by candidate का मतलब है कि आपको तीन ऑप्शन दिए जाएंगे। ऑप्शन नंबर वन होगा आपका float, then freeze, then slide. तो और इसका मतलब क्या है, फ्लोट का मतलब होता है जो आप सीट मिला है उसको होल्ड करते हुए आगे बढ़ना। स्लाइड का मतलब होता है कि उसी कॉलेज में रहना है, जो सीट मिला उसको होल्ड करना है, रिजेक्ट नहीं करना है और आगे बढ़ना, उसी कॉलेज में दूसरे ब्रांच को अपग्रेड करवाना है, ठीक है। और ये हो गया। फ्रीज का मतलब जो है ले लेना है मुझे, बस टाटा बाय बाय, काउंसलिंग खत्म, ठीक है। जो मिल गया उसको ले लिया आपने, आगे नहीं बढ़ सकते। तो फ्री जनरली एडवाइसेबल नहीं होता है, ठीक है। आप अगर अच्छे चॉइस फिलिंग करेंगे तो लास्ट तक फ्लोट कीजिए या स्लाइड आप कर सकते हैं। अगर आपको कोई पार्टिकुलर एक ही कॉलेज में जाना है तो आप स्लाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन होता है। आगे देखेंगे, आगे बढ़ते हैं। तो ये जो फ्लोट फ्री स्लाइड का ऑप्शन है, इसको करने का जो आपको टाइम मिलेगा, ये समय आपको मिल रहा है तेईस तारीख से ये शुरू हो रहा है और 26 तक आपको ये समय मिल रहा है। और डॉक्यूमेंट भी अपलोड करने का यही समय है। डॉक्यूमेंट अपलोड करके आप बहुत सीरियस रहेंगे। डॉक्यूमेंट में अगर कोई गलती होगा तो आपको वहां पे दिखाएगा कि आपके डॉक्यूमेंट में ये प्रॉब्लम है, इसको दोबारा अपलोड कीजिए, ठीक है। तो आप अपने डॉक्यूमेंट अभी से अच्छे से बनवा लीजिए। सत्ताईस तारीख को, ठीक है, last day to respond to the query, round one के लिए लास्ट डेट होगा सत्ताईस तारीख को। फिर उसी तरह से अट्ठाईस को राउंड टू का रिजल्ट आपका आ जाएगा। फिर से टाइम मिलेगा आपको रिस्पॉन्स करने का क्वेरी। और जिन बच्चों को जैसे पहली बार कॉलेज अगर यहीं मिल गया राउंड वन में तो आपका डॉक्यूमेंट यहीं अपलोड हो जाएगा, लेकिन पहली बार में यहां कॉलेज नहीं मिला तो फिर आपको नीचे जाना पड़ेगा, ठीक है। फिर आप मान लीजिए पहली बार यहां कॉलेज नहीं मिला तो आप राउंड टू में मिलेगा। जब भी आपको पहली बार कॉलेज मिलेगा, ध्यान दीजिएगा, जब भी आपको पहली बार कॉलेज मिलेगा उसी समय डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, बार बार डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना होगा, ठीक है, बार बार डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना होगा। फी में पेमेंट क्या ऑप्शन इसमें, सीट एक्सेप्टेंस फी आपको पे करनी पड़ेगी, यह भी एक ही बार करना होगा जिस राउंड में आपको पहली बार कॉलेज मिलेगा। जैसे आपको राउंड टू में जिन बच्चों को मिलेगा उनके लिए डॉक्यूमेंट अपलोड और फी पेमेंट यहां करना होगा। अगर राउंड वन में ही आपने कर दिया तो आगे जाकर आपको फी पेमेंट और डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है, सिर्फ आपको response to the query like freeze, float और स्लाइड करना है। फिर उसी तरह से आप देख सकते हैं फिर बीस तार, दो तारीख को, दो अक्टूबर को last day to response to the query round two होगा। और फिर उनतीस से दो तारीख तक आपका intimation of withdrawal seat, exit from the seat allocation process, आपको एग्जिट करने का भी ऑप्शन मिलेगा राउंड टू में कि आप विड्रॉ कर सकते हैं अपनी सीट को, आगे के राउंड में पार्टिसिपेट आपको नहीं करना है तो उसके लिए भी ऑप्शन है, ठीक है। तो इसका आपको टाइम दिया जाएगा उनतीस सितंबर से दो अक्टूबर तक, ठीक है। फिर आप देख सकते हैं आगे जाकर फिर आपका तीन तारीख को राउंड थ्री का रिजल्ट आ जाएगा, फिर से वही चीज होगा, फिर आपको टाइम दिया जाएगा तीन से छह के बीच में फी पेमेंट, डॉक्यूमेंट अपलोड और रिस्पॉन्स टू the query का। जो बच्चे वन और टू में कॉलेज मिल चुका होगा उनको दोबारा से फी पेमेंट और डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना होगा। फिर अक्टूबर सात को आपका लास्ट टाइम होगा राउंड टू के लिए रिस्पॉन्स करने का, ठीक है। और फिर यहां पर भी आप देख सकते हैं विड्रॉल का आपका चलेगा पांच से सात अक्टूबर तक। फिर आगे बढ़ते हैं, आठ अक्टूबर को राउंड फोर का रिजल्ट आ जाएगा और फिर से सेम प्रोसेस रिपीट होगा, ठीक है, सेम प्रोसेस रिपीट होगा जो पहले हुआ था। फिर उसके बाद आपका राउंड फाइव का रिजल्ट आ जाएगा बारह अक्टूबर को और फिर आपका यहां पे विड्रॉल का चलेगा कि अगर आप सीट विड्रॉल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और यहां पर round fifth is the last round for the seat withdrawal और एग्जिट, मतलब फिफ्थ तक ही आप विड्रॉल कर सकते हैं। सिक्स राउंड में जो बच्चा चला गया उसका सीट विड्रॉ नहीं होगा और पेमेंट भी वापस नहीं होगा, जो आपने फी पेमेंट किया था वो वापस नहीं होगा, ठीक है। तो राउंड सिक्स में आप जाते हैं, ये final round of seat allocation होगा, ऑनलाइन रिपोर्टिंग फी पेमेंट इसमें भी होगा और last day to response to the query आपका सत्रह अक्टूबर होगा और सोलह से लेकर सोलह से लेकर अठारह तक for NIT system only intimation of withdrawal seat round six October, ठीक है, ये आपका डेट रहेगा। और आगे देख सकते हैं उन्नीस से लेकर इक्कीस तक for NIT system only online payment for the part online payment of partial admission fee, ये जो आपको कॉलेज मिल जाएगा तो उसके लिए आपका पार्शियल एडमिशन फी पे होगा कि आप जो कॉलेज में जा रहे हैं उस कॉलेज में पे होगा।
josaa में ही पे होता है, वहां से ट्रांसफर हो जाता है कॉलेज में, जहां तक मुझे पता है। और visit CSEB 2020 websites for further details on institute participating process special round. Special round के लिए फिर आपको सीसेप की वेबसाइट विजिट करनी होगी। तो josaa counselling आपका 21 अक्टूबर को खत्म हो जा रहा है, ठीक है। वैसे 16 से 18 के बीच क्या चलेगा, इंटीमेशन ऑफ विड्रॉल सीट 16 अक्टूबर से 17 अक्टूबर तक ये होगा, ठीक है। और विड्रॉवल क्वेरी रिस्पॉन्स ये 16 अक्टूबर से 18 अक्टूबर तक चलेगा, ठीक है। तो ये आपका पूरा डिटेल्स रहा। कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। बहुत सारी चीजें इसमें कंफ्यूजिंग आपके लिए हो सकती है क्योंकि आप पहली बार सुन रहे हैं। छोटा वीडियो छोटा रखने के लिए मैंने थोड़ा सा फास्ट किया है, ठीक है। तो डिटेल वीडियो भी हम आपके लिए डाल देंगे। और बाकी आप लोग पेड काउंसलिंग अगर लेना चाहते हैं तो पेड काउंसलिंग ले लीजिए और तकिया लगा के हो जाइए, बाकी सारी टेंशन हमारी है, ठीक है। और डॉक्यूमेंट आप लोग अच्छे से बनवा लीजिए josaa की वेबसाइट पर। डॉक्यूमेंट का फॉर्मेट भी आपके लिए यहाँ पे आ चुका है सर्टिफिकेट फॉर्मेट में। सर्टिफिकेट फॉर्मेट में जाकर आप पूरे फॉर्मेट्स यहां से देख सकते हैं और यहां से डॉक्यूमेंट बनवा सकते हैं। मेडिकल सर्टिफिकेट अभी बनवाने की जरूरत नहीं है। आपका काउंसलिंग कब से स्टार्ट हो रहा है उसके एक दो दिन पहले भी आप ये काम कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं आपका काउंसलिंग स्टार्ट हो रहा है 11 तारीख से। तो आप जेईई एडवांस का रिजल्ट आ रहा है 5 को, तो 5 से 11 के बीच में भी आप ये डॉक मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, ठीक है। तो बाकी किसी डाउट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट में पूछिए, हम रिप्लाई जरूर करेंगे। इस वीडियो को छोटा रखने के लिए यहीं पे वीडियो को रुकते हैं। और आपके लिए ऑफर है, आज 500 का डिस्काउंट हम आपको दे रहे हैं, फ्लैट डिस्काउंट है। इस लिंक पे जाके आप पेमेंट करके पेड काउंसलिंग ले सकते हैं, ठीक है। इस लिंक पे जाएंगे और पेमेंट करके आप पेड, ओ ये लिंक है, दिस इज द लिंक, ठीक है। ये लिंक है नीचे वाला, नीचे वाला लिंक है जो छोटा सा आ रहा है, ये पता नहीं क्यों छोटा सा आ रहा है, इसको हम ठीक कर देंगे, बट क्लिक करेंगे काम वही करेगा, छोटा है चाहे बड़ा है, पेमेंट आपका यहां से भी होगा। ये नीचे वाला जो लिंक है, ये वाला जो लिंक है payment for JoSAA only, JoSAA only CSEB only के लिए एक ही लिंक है, ठीक है। ये यहां से होगा, josaa ओनली सीसेब ओनली के लिए only one link is there. और फिर josaa प्लस सीसेब के लिए जो हमारा रेगुलर प्राइस है 8500, वो यहां से है, ठीक है। और लास्ट वाला जो देखिए अब अच्छा हो गया है, लास्ट वाला जो लिंक है ये josaa प्लस सीसेब का जो हमारा ऑफर प्राइस है 8000 हम उसमें दे रहे हैं, ठीक है। अगेन मैं आपको बता रहा हूं, बिना पेमेंट किए आप कॉल करेंगे, हम कॉल रिसीव नहीं कर सकते, हमारे पास एक दिन में पांच पांच सौ कॉल आ रहे हैं, हम कैसे रिसीव करें, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। आप मजबूरी को समझिए, उसी में बाई लक किसी बच्चे का कॉल रिसीव हो जाता है तो अलग बात है, लेकिन अगर आप पेमेंट करेंगे तो ये वादा है हमारा, आपका काम अच्छे से होगा, आपका कॉल भी रिसीव किया जाएगा, आप जितनी बार कॉल करेंगे आपसे बात किया जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।